देखिए, Vijay Chauhan के लेखनी और पवन सिंह के गायकी पर कभी शक नहीं किया जा सकता है, क्योंकि Vijay Chauhan अगर कुछ लिख दे और पवन सिंह अपनी आवाज में उसको गा दे तो अच्छों अच्छों को सिस्टम के नीचे आना पड़ता है। और एक बार फिर से Vijay Chauhan और पवन सिंह की जोड़ी सबको सिस्टम में रहने पर मजबूर कर दी है। जी हाँ, सही समझे आप, हम बात कर रहे हैं पवन सिंह और Vijay Chauhan के नए गाने के बारे में, जो कि आज सुबह सुबह टी सीरीज हमार भोजपुरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया गया है, जिस गाने का नाम है Bhola ji ke Tola। और इस गाने के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि टी सीरीज से पवन सिंह का एक बहुत बड़ा नया गाना आने वाला है, जिस गाने का टाइटल है Bhola ji ka Tola। और फाइनली ये गाना आज सुबह सुबह रिलीज हो गया है और ये गाना आज भारत की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी कंपनी से सुबह सुबह छह बजे आया है। और मात्र चार घंटे के अंदर इस गाने पर लगभग साढ़े आठ लाख व्यूज है और छियासठ हजार से भी ज्यादा लाइक्स है। अब आप इस बात से अंदाजा लगा लीजिए कि पवन सिंह का नया गाना Bhola ji ka Tola कितना जबरदस्त गाना है, क्योंकि गाने पर व्यूज आना बड़ी बात नहीं है। गाने पर व्यूज लोग ऐड से भी ला सकते हैं, लेकिन किसी गाने पर अगर मात्र पांच घंटे के अंदर लगभग छियासठ हजार भी व्यूज आया है तो आप समझ सकते हैं कि गाना कितना खास होगा। तो चलिए हम आपको आगे के वीडियो में बताते हैं कि पवन सिंह का नया गाना कैसा है, इस गाने में क्या कुछ खास है। मतलब कुल मिला जुला कर आज की इस वीडियो में हम पवन सिंह के नए गाने का रिव्यू करेंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देखिए, आज सुबह सुबह पवन सिंह का जो नया गाना आया है उसको सुनने के बाद लग रहा है कि पवन सिंह का एक बार फिर से कमबैक कर चुके हैं। अब कमबैक करने का मतलब ये है कि पवन वापस से एक्टिव हो चुके हैं, पवन अपने पुराने अंदाज में आ चुके हैं, पवन एक बार फिर से पवन का मूड बन चुका है। अब ऐसे में पवन के आगे अब कोई नहीं टिक सकता है। बीच में पवन सिंह कुछ दिनों से गड़बड़ाए हुए थे। एक तो जब से पवन खेसारी को गले लगा है तब से पवन के फैंस उनसे अलग ही नाराज चल रहे हैं। ऊपर से बीच में पवन सिंह का लगातार गाना आ रहा था और अचानक से गानों के बीच में ब्रेक लग जाता है। ऐसे में गानों का फ्लो टूटने से पवन के फैंस उनसे और नाराज हो जाते हैं, क्योंकि पवन ने खुले मन से अपने दर्शकों, अपने भाइयों, अपने चाहने वालों के लिए, अपने फैंस के लिए ये वादा किया था कि अब मेरा लगातार गाना आएगा, अब मैं जग गया हूँ, अब मैं किसी को शिकायत का मौका नहीं दूंगा। लेकिन पवन फिर से वही सब करने लगते हैं जिसका सीधा असर उनके गानों पर पड़ता है। पवन एक ब्रेक के बाद गाना तो लाते हैं, लेकिन उनके गाने चलते नहीं हैं, गानों पर व्यूज नहीं आता है। ऐसे में खेसारी के गाने के मामले में खेसारी पवन से बाजी मार जाते हैं, उनके गानों पर व्यूज तो आता ही है, साथ ही गाने ट्रेंड भी करते हैं। ऐसे में चर्चा होने लगती है कि पवन का पावर खेसारी के आगे फुस हो गया है, इसलिए पवन बोरिया बिस्तर बांध कर निकल गए हैं। लेकिन ये किसी ने नहीं सोचा था कि पवन सिंह का मूड बनने में टाइम लगता है और पवन सिंह पिछले कई दिनों से धीरे धीरे करके अपना मूड बना रहे थे और अब एक बार फिर से पवन सिंह का मूड बन चुका है। जी हाँ, इस बार पवन का ऐसा मूड बना है कि उनके आगे कोई नहीं टिक सकता है। तो चलिए अब हम पवन सिंह के नए गाने पर बात करते हैं। तो सबसे पहले आप ये जानिए कि Bhola ji ka Tola पवन का नया गाना किस कंपनी से आया है। वैसे तो हमने आपको पहले भी बताया कि ये, ये गाना पूरे भारत की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी म्यूज़िक कंपनी से आया है, जिसको एक दशमलव पांच पांच करोड़ लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि जब इतने बड़े चैनल से पवन का कोई गाना आएगा तो वो गाना छोटा मोटा गाना तो नहीं होगा। और यही इस गाने की सबसे बड़ी विशेषता है। इस गाने की दूसरी विशेषता ये है कि इस गाने को लिखा है राइटर Vijay Chauhan ने। अब Vijay Chauhan की लिखावट के बारे में किसी को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। Vijay Chauhan के लेखनी में क्या दम है, इस पर हम आपको एक अलग से वीडियो बनाकर बताएँगे, लेकिन बस इतना जान लीजिए कि Vijay Chauhan का लिखा हुआ गाना शायद ही कभी ऐसा होगा जो फ्लॉप हुआ होगा। Vijay Chauhan के लेखनी में जो ताकत है कि गाना आने से पहले इस बात की गारंटी दे दी जाती है कि अगर गाने को Vijay Chauhan ने लिखा है तो गाना निश्चित रूप से हिट होगा, और ऐसा होता भी है। लोग Vijay Chauhan के लेखनी पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं और Bhola ji ka Tola गाना भी Vijay Chauhan ने लिखा है तो गाने का हिट होना तो स्वाभाविक है। अब बात करते हैं गाने की बोल की, तो निसंदेह Vijay Chauhan ने इस गाने को भतार, जीजा, साली, राजा जी जैसे शब्दों से दूर रखकर इस गाने में चार चांद लगा दिया है। और Vijay Chauhan का लिखा हुआ गाना जब पवन सिंह अपनी आवाज में गाते हैं और उस गाने को जब रवि पंडित जैसा डायरेक्टर डायरेक्ट करता है तो ये सोने पर सुहागे वाली बात हो जाती है। अब बात करते हैं गाने की वीडियो क्वालिटी की, तो गाने का वीडियो क्वालिटी एकदम शानदार है। पवन सिंह इस गाने को बड़े ही खूबसूरती से गाए हैं। और बात करें इस गाने में नजर आई मॉडल की, तो आपको बता दें कि इस गाने में मॉडल बेबी काजल नजर आई हैं, जिन्होंने पवन सिंह के साथ एक और सावन के नए गाने में काम किया है, जो कि इसी साल के सावन में रिलीज किया गया है, जिस गाने का नाम है मजनुए की दुल्हा बनाई। अब बात करते हैं बेबी काजल की एक्टिंग की, तो बेबी काजल ने इस गाने में कमाल का अभिनय किया। इससे पहले वाले गाने में बेबी काजल का एक्टिंग थोड़ा दर्शकों को पसंद नहीं आया था, क्योंकि हो सकता है वो पवन सिंह के साथ पहली बार काम कर रही थी, इस वजह से वो थोड़ी नर्वस हो गई, अनकंफर्टेबल होंगी, इसलिए उन दोनों की केमिस्ट्री दर्शकों को कुछ खास पसंद नहीं आई थी। लेकिन इस गाने में पवन सिंह और बेबी काजल खैर एक साथ तो नजर नहीं आए हैं, लेकिन बेबी काजल की एक्टिंग दर्शकों को काफी पसंद आ रही है। बाकी इस गाने में पवन सिंह की लिप सिंक, बेबी काजल की एक्टिंग, गाने का भाव, गाने की वीडियो क्वालिटी, पवन की गायकी, Vijay Chauhan की लेखनी, विकास यादव का म्यूजिक, सब कुछ कमाल का है, मतलब एक नंबर का है। मतलब कुल मिला जुला कर अगर इस गाने का रिव्यू किया जाए और एक लाइन में अगर कहा जाए तो पवन के इस गाने में मेरे हिसाब से कहीं से कोई कमी नहीं है। बाकी आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।